नमस्कार फ्रेंड्स, मैं DR.PANKAJ ANAND, senior consultant Fortis hospital, एक बार दोबारा आपके पास। पिछली वेव जा चुकी है, नई वेव आहट दे रही है, लेकिन एक बहुत कॉमन प्रॉब्लम हम क्लिनिशियंस फेस कर रहे हैं। हमारे पास बहुत सारे पोस्ट कोविड के पेशेंट्स बहुत अलग-अलग लक्षण लेके आ रहे हैं। एक लक्षण जो बहुत जानलेवा तो नहीं है लेकिन बहुत डिस्ट्रेसिंग है पेशेंट्स के लिए, वो है बालों का गिरना पोस्ट के कोविड फेज में। ऑलमोस्ट रोज एक या दो पेशेंट या तो फ़ोन करता है या कॉल करता मिलता है कि साहब मैसिव hairfall हो रही है। तो I thought कि मैं आपको थोड़ा सा इस बारे में uh, और थोड़ी इन्फॉर्मेशन दे दूं। You know, जब भी बॉडी में कोई सीरियस इन्फेक्शन होता है तो during the time of infection या इन्फेक्शन के बाद बाल गिर सकते हैं या गिरते हैं। यही कोविड के पेशेंट्स में हो रहा है, पोस्ट कोविड के पेशेंट्स में हो रहा है। और आ, जैसा सीरियस इन्फेक्शन में होता है, अधिकतर मामलों में ये बाल वापस अपने आप कुछ समय बाद उगाते हैं। देखिए हो क्या रहा है, जब जो सीरियस कोविड होता है पेशेंट्स को तो पूरा बॉडी स्ट्रेस में जाता है और आ, इस दौरान बाल समय से पहले ही जो उनकी ग्रोथ साइकिल है उसका एक टीलोजन फेज होता है, उसमें चले जाते हैं। और ये, ये इमेच्योर बाल हैं जो उगाए। अब ये जब इमेच्योर बाल उगाए और आप अब पोस्ट कोविड फेज़ में हैं, दो महीने तीन महीने हो चुके हैं, तो जो नॉर्मल हेल्दी बाल हैं वो अब उगना शुरू हो रहे हैं और ये इमेच्योर बाल गिर रहे हैं। तो ये बालों का गिरना एक नेचुरल प्रोसेस है after a severe covid infection. तो इसको लेके बहुत ज़्यादा स्ट्रेस लेने की ज़रूरत नहीं है। अमूमन अधिकतर मामलों में आपकी हेयर ग्रोथ दोबारा हो जाएगी। It might take three to six months. और ये बाल तो ये मान लीजिए इनकी जैसे हमारे बचपन के दांत होते हैं, इनकी नियति है गिरना। हाउएवर नए बाल स्वस्थ आएँ, अच्छे आएँ, उनके लिए आपको बेसिक चीज़ें करनी है, कोई अलग से दवाई नहीं है उसके लिए। आपको सुपाच्य बैलेंस डाइट लेनी है जिसमें इनफ अमाउंट ऑफ प्रोटीन्स हों। आपको माइल्ड एक्सरसाइज रखनी है, स्ट्रेस बिल्कुल नहीं लेना है, स्ट्रेस बहुत बाल गिराता है। और पूरी नींद लें और इसको लेके बहुत परेशान ना हो। मैं कहूँगा कि आपको टेंशन ही लेनी है तो नए इन्फेक्शन से बचने के लिए प्रयास कीजिए बनिस्बत इस हेयर लॉस को। एज I said, ये बाल दोबारा आ जाएंगे। बहुत ज़्यादा कोई स्पेशल टाइप के ऑयल्स, शैम्पू वगैरह प्रॉब्ली आपका नुकसान ज़्यादा कर जाएंगे। Avoid them and wait for fresh hair to grow. Thank you.